Vrindavan की इस यात्रा में लगातार त्यागी तपस्वी महान संतों के दर्शन ठाकुर जी राधा रानी की कृपा से हो रहे हैं। आज हमारा सौभाग्य है कि ayodhya dham में है एक ऐसी देवी, एक ऐसी मैया का दर्शन आप सबको कराने जा रहे हैं जो साक्षात सरस्वती माता हैं, जिनके मुखार बिंदु से जब शब्दों की बारिश होती है तो ऐसा लगता है कि सारे शास्त्र उनके मुख से ही निकले हैं। तो आइए माता जी का पहले पावन पुनीत दर्शन करते हैं। बहुत बहुत मैया को दंडवत करते हैं। हमारे जीवन का बहुत बड़ा सौभाग्य है कि साक्षात देवी मैया का दर्शन हो रहा है।
स्वस्थ भवे आयुष्मान भव तेजस्वी ओजस्वी
दंडवत। माता जी, हमारा जो जीवन है सत्य सनातन से जुड़ता हुआ चलता है, तो सनातन का सही मायने में अर्थ क्या है
जी। सना शब्द से व्युत्पत्ति है, जिसका जिसका आदि नहीं पता हो, अंत नहीं पता हो, कब से चला ये कोई नहीं बता सकता, और कब तक चलेगा वो ये भी नहीं कोई बता सकता है।
ये भी नहीं कोई बता।
अर्थात हमेशा रहेगा, सदैव, इसका अंत नहीं है, इसीलिए सनातन है, आज तक है और सदैव जब तक मानवीय मूल्यों वाले लोग रहेंगे धरती पर तब तक रहेगा।
जी। जी।
ये इसका आदि अंत दोनों नहीं है,
जी।
अर्थात सबसे प्राचीन है। जितने पंथ हैं, जितने धर्म, सब इसी से नि, निकले हुए हैं।
जी।
देववाणी इसकी मूल है।
जी।
तो और मानवीय उद्देश्य है मानवीय मूल्यों की रक्षा करना।
सनातन का मूल उद्देश्य मानवीय मूल्यों का रक्षा करना,
हाँ, सनातन का जो उद्देश्य है की रक्षा करना, मानवता विचार मानवतावादी विचारधाराओं का संपोषण, संप्रेषण है ना, और उसके लाभ बताते हुए।
जी
ये शब्द जो है ना, मिठाई में दवाई है, क्योंकि अगर आप किसी को दवा दीजिए तो कड़ुआ लगता है ना, तो वो नहीं खाता है, लेकिन जब उसमें मिठाई में दवाई रहती है तो बच्चा खा लेता है।
जी। जी तो वो खा लेता है।
हाँ, मात चिराव, जैसे माता जो है घाव चिराती है जब, तो बच्चे को बहका देती है किसी चीज में, और तब वो दबा देता है एक बार में, फिर और फिर वो ठीक हो जाता है।
जी। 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 माता जी रामलला विराजमान हो गए हैं, बहुत भावपूर्ण छवि है। अब कन्हैया की ओर लौटते हैं और कन्हैया के भावपूर्ण छवि का दर्शन और वर्णन आपके मुखार बिंदु से सुनना चाहते हैं।
जी हाँ, जी हाँ। हाँ, कर्षति इति कृष्ण,
जी।
रामलला के ही स्वरूप में कृष्ण भी हैं, क्योंकि अवतार अवतारी पुरुष हैं, तो राम मर्यादित है और कृष्ण का समय टेढ़ा था, तो इसमें कृष्ण ने अपनी मर्यादाएं बनाई, अमर्यादित नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपने कानून बनाए।
जी। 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 अपनी मर्यादा। जी। जी।
कानून ही तो मर्यादा है, धर्म से सिक्त जो कानून है वही हम मर्यादा बनाता है।
जी। जी।
तो कृष्ण हमेशा धार्मिक थे। कृष्ण ने मानवीय मूल्यों की रक्षा की, लेकिन उसमें तमाम बातें आ जाती है ना कि कृष्ण जब इतने विद्वान थे और अवतारी पुरुष थे, तो उन्होंने सोलह हजार रानियों से विवाह कैसे।
जी।
अब ये अब ये विधर्मियों की सोच है।
जी।
जो नरकासुर राक्षस था, सोलह हजार राजकन्याओं का हरण करके लाया बंदी गृह में।
जी।
तो हमारे यहाँ आज तो किसी के घर गई हुई कन्या की अगर विधर्मी ले जाते हैं तो उसकी घर वापसी नहीं होती है आज भी।
नहीं होती,
और वापसी अगर माता पिता या समाज करा भी दे तो उतना सम्मान नहीं पाती है।
नहीं पाती
और उस युग में कैसा रहा होगा, तो जब उसका वध हो गया, इसके बाद सोलह हजार को मुक्त कराया, और आठ तो उनकी पहले से ही थी, तो वो कोई धरती माता का अवतार थी, कोई पार्वती का स्वरूप थी, सब देवियां ही थी।
नरकासुर। जी। जी। जी।
लेकिन ये सोलह हजार जाने के लिए नहीं तैयार हुई, क्योंकि हम घर वापसी नहीं चाहते।
जी। घर वापसी नहीं हो पाती।
हाँ, तो जब घर वापसी नहीं चाहती थी तो कृष्ण से निवेदन किया, विनती सुनिए आप हमारी, हे ब्रजनंदन बांके बिहारी, जन्म जन्म से अरे लगी लगन है, देता गवाही नील गगन है, करुणा कर हमसे कह देते, क्या तुमने बिनती स्वीकारी।
हम्म। जी। ओ। अरे वाह वाह।
सरकार, हम तो जाना नहीं चाहते हैं, और आ, आप अगर हमको अपने शरण में नहीं लेंगे तो कौन लेगा ही।
ओ। जी।
तो ना, यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता, ऐसा हमारे शास्त्र कहते हैं।
ये तो
तो श्री कृष्ण जी ने नारियों के सम्मान की रक्षा के लिए वैवाहिक संबंध स्थापित करके और उनको जो है समाज में सामाजिक प्रतिष्ठा दी, क्योंकि जिधर बड़े लोग चलते हैं छोटे लोग भी उसका अनुगमन कर लेते हैं।
जी। करते।
और वो प्रतिष्ठा के पात्र हो गई, कृष्ण ने अपना लिया तो फिर उसको कौन जो है तिरस्कृत कर सकता है।
जी। जी।
उनमें उनकी ऊर्जा भी समा गई, उनका सम्मान यश प्रतिष्ठा जैसे आई थी जिन घरों से उससे भी बढ़ गई, क्योंकि वो कृष्ण पत्नी हो गई ना, उस परिवार से जुड़ गई।
जी। जी।
तो इसलिए कृष्ण की तो ये ये कहना, ये तो अपने मुंह पे कालिख पोतना है। जो लोग कहते हैं कि नहीं सोलह हजार सोलह हजार क्यों करते हो?
जी। जी।
हर विवाह उनका एक मजबूरी है।
जी।
सत्यभामा से तब उन जो है विवाह करने की भी मजबूरी रही, भाई उनके पिताजी ने उनको चोरी लगाई।
जी। जी।
अब वो जो पता करने गए, फिर उस उसका मणि का पता करके जब आए तब सत्यभामा के पिताजी लज्जित हो गए और उन्होंने फिर वो कहा कि हमारी पुत्री को स्वीकार कर लीजिए, तो कैसे न करते।
जी। जी।
जामवंती की भी वही कथा है।
जी। जी। तो ब्रज का जो रज है वो एक अमृत तुल्य है।
हाँ, हम्म, बिल्कुल, हाँ
लोग लेटते हैं, लोग एकदम शरीर में लिपट ला लेते हैं, मतलब सिर माथे भी लगाते हैं जहां पर कन्हैया के पांव पड़े हैं।
जी हाँ। अब तो ब्रज रज की महत्ता तो है ही है, राम रज ब्रज रज इसीलिए नाम दिया गया।
जी।
और कन्हैया के जहां भी देखिए
जी।
कन्हैया ने जिसका भी वर्ण किया, जैसे सत्यभामा कितनी वीर महिला थी, अगर वो नहीं होती तो एक लीला अधूरी ही रह जाती है ना।
जी जी हम्म अधूरी जी।
और जामवंती भी, जामवंती को वरदान था ना कि रुक्मिणी अगर देख लेंगी तो वो उनका रूप परिवर्तन हो जाएगा।
हम्म
तो उन्होंने ये नहीं देखा कि ये रूपसी है कि नहीं है। स्यमंतक मणि के लिए ही जब जामवंत जी हार गए तो उन्होंने जामवंती को दे दिया। तो क्या करते कृष्ण, कोई पिता सौंप रहा है तो लेना ही था।
सौंप रहा है
इसलिए क्योंकि महाराज दशरथ के भी तो त्रेता में भी तीन रानियां थी ना, और तीन रानियां तो ये गोस्वामी जी कहते हैं, और अन्य ग्रंथों में लिखा है कि सात सौ सासुओं से सीता से पैर छुआया गया, सीता ने सात सौ, हाँ हाँ सात सौ सास थी।
जी। तीन रानियां थी जी। सात सौ सासू। अच्छा तो
तो सोलह प्रकार की माताएं बृहद धर्म पुराण में भी आया है।
जी सोलह प्रकार की जी।
तो हाँ सोलह मैंने पढ़ा है उसको, बुआ बुआ सासू, मामी सासू, नानी सासू, दादी सासू, ऐसे सोलह प्रकार के तो बृहद धर्म पुराण कह रहा, लेकिन सीता जी की सात सौ सासू थी।
पैर छूते छूते थक गई होंगी
हाँ तो पैर क्या, अब ये इकट्ठे सब लोग बैठ करके और जैसे उन मुखातिब हुई तो जो है चरणों में चढ़ फेंक चढ़ा दिया, पुष्प पुष्पांजलि कर ली।
जी जी
अब एक एक आती गई और चढ़ाती गई, तब तो बहुत समय लगता है। और फिर सीता जी तो दिव्य थी ना, हो सकता है सात सौ रूप में प्रकट भी हो गई हो और एक को एक ही एक दिखी हो, ऐसा भी हो सकता है।
हाँ दिव्य थे, प्रकट हो गई हूँ जी
क्योंकि जब जनकपुर विवाह का प्रसंग आता है तो वहां तो बारात के स्वागत के लिए सीता जी ने ही अपनी रिद्धि सिद्धि जितनी सखियां थी सबको भेज दिया था।
जी। बारात के स्वागत के लिए
हाँ, बा, बारात के स्वागत के लिए मानस में भी प्रमाण आया है।
जी
तो ऐसी गजब की पहुनाई तो किसी ने की ही नहीं थी, क्योंकि उनको ये था कि कहीं इतनी भारी बारात आई है और हमारे पिताजी तो विदेह हैं।
जी विदेह हैं, हाँ।
ये जो इनका सीता का विवाह है, ये दो देश की यात्रा है, मिथिला जनक, दो संस्कृतियों की यात्रा है, दो नदियों की, गंगा और सरजू, है ना।
जी जन जी
अध्यात्म द्वैत और अद्वैत की यात्रा है।
जी
वो द्वैत नहीं मानते थे जनक, परम योगी थे, और यहाँ द्वैत मानते थे, तभी तो राम लक्ष्मण के लिए रोते थे, तो द्वैत मानते थे।
जी हाँ हाँ जी। द्वैतमान जी जी
तो इसका भी मिलन हुआ।
हम्म,
तो किशोरी जी ने सोचा कि बारात कितनी आ जाए पता ही नहीं है। और एक आश्चर्य, हमारे यहाँ बिना दूल्हा के बारात नहीं जाती, लेकिन अयोध्या में जाती है।
बिना दुल्हा के बारात।
हाँ, बिना दूल्हा के।
अच्छा जी।
कहाँ भरत ही तो बाराती थे, राम लक्ष्मण तो वहीं थे, लेकिन जो है भरत राम के, भरत राम की ही अनुहारी अनुकृत थे।
भरत जी थे वहीं पहले से थे। ओहो जी
तो इसलिए बस इससे लोगों ने पूछा कि बारात कैसे चलेगी, दूल्हा तो वहाँ, लोग क्या कहेंगे। अब सबकी सबको तो नहीं पता था, आज जैसा दूर संचार नहीं था कि लोग जान जाते मिथिला से नहीं आए कि क्या हुआ, तो कैसे बारात कैसे चले।
जी हाँ
तो उन्होंने कहा कि भरत को बिठा दो आगे, कोई जान ही नहीं पाएगा।
जी दूल्हा बना जी
तो लेकिन सीता जी तो जान गई थी, सीता जी तो जान ही रही थी कि क्या यहाँ हो रहा है।
जी अच्छा हाँ हाँ
तो उनको बारात का भी पता लगा होगा कि अद्भुत अद्भुत बारात आ रही है, तो किसी को किसी चीज की कमी ना हो।
हम्म हम्म जी।
गजब की पहुनाई मिथिला में हुई, मिथिला में हुई।
मिथिला में हुई। जी, तो एक प्यारा सा कोई भजन जो, हाँ, पहुना का, ये पहुना यही मिथिला में।
हाँ, वो, वो भी है, एक और भी है। हाँ हाँ, मुझको सुन।
हाँ हाँ जी।
हथवा फूलवन के डालरिया और सतवा सुभग सहेलियाना, धीरे धीरे चली हिरनी आइल मिलन की बेरियाना।
ओहो।
जब देवी पूजने जाती हैं तो भूप बागबर में भेंट होती है सीता जी की। तो अब आजकल कैसे होती है इसको बताना नहीं, लेकिन देखिए कितनी बड़ी मर्यादित परंपराएं रही।
जी
सीता जी ने मर्यादा कायम रखी, कोई रोक नहीं सकता था।
जी
हथवा फूलों के डालरिया सतवा सुगर सहेलियाना, धीरे धीरे चली है हिरनी आइल मिलन की बेरियाना। सीता सुंदर सखियां सुंदर और गावे गीत पहलियाना, कंकन किंकिन नूपुर धुनी सुनी और कहत लखन सन राम हृदय गुनी। राम ने कहा ये क्या है, ये तो लग रहा है कामदेव ने मनसा भी विजय कहा कीनी, ये हराने के लिए आ रहा है क्या इस फुलवाड़ी में, और ये तो बड़ा कर गड़बड़ है। तो लक्ष्मण जी ने कहा कि से राम जी बोले कि ऐसा नहीं, तुम गलत सोच रहे हो, पैरों में आ रहा है सीता जी के, तो चरणाश्रित होके आ रहा है।
जी। जी।
इसीलिए शांत सीता समन्विता आत्मा विराज तो विराजते के लिए परम पवित्र बन के आ रहा है, आने दो, ये युद्ध हम जीतेंगे और हम चलेंगे मिलने के लिए।
जी। जी।
और फिर वहां अद्भुत मिलन, उसकी भी मर्यादा है।
जी
भय बिलोचन, आंखें जो है ना रुक गई, ये रुक गई।
जी। हम्म
और कैसे रुकी कि निमि जो है राम के भी पूर्वज हैं
हम्म
और निमि सीता के भी पूर्वज हैं।
हम्म
तो भय बिलोचन चारु चंचल और मनहु संकुचि निमि तजे दिगंचल, पलकें ठहर गईं। अब वो इतने भद्दे भद्दे लोग गीत गाते हैं, राम देखें सिया, सिया राम को, दोनों अखियां लड़ी, आंख आंख नहीं लड़ी।
जी
देखिए कितनी मर्यादा है।
जी
भय बिलोचन चारु अचंचल। जब निम महाराज चले गए, पूर्वज बड़े बच्चों की वार्ताएं नहीं सुनते हैं, ये हमारी परंपरा है सनातन।
हम्म जी जी।
तो वो चले गए, जब चले गए तो पलकें ठहर गई।
हम्म हम्म
अब निमी महाराज ही तो चलाते हैं, तो वो ठहर गई।
हम्म
तो इस तरह से एक दूसरे का दर्शन किया, ना अखियां लड़ी और ना
जी जी। इतना बढ़िया, इतना सुंदर आप विवाह का वर्णन करती हैं, तो आज की बेटियों को कुछ संदेश दीजिए कि वो उसी तरह से अपने परिवार को संभालें, उसी तरह से वो बेटियां जो है अपने घर परिवार को समझा संभालें जब विवाह होकर जाती।
और नहीं विवाह होके जाती तब भी संभाले, और पहले से भी समझी रहे।
अच्छा,
सीता जी ने कोई श्रृंगार नहीं किया था,
शादी से पहले।
बिल्कुल सिंपल जैसी थी वैसे ही चली गई थी।
जी
जो उनकी सखियां थी उन्होंने फूल माला से सजा दिया था, बस उतना ही था।
जी।
लेकिन ब्यूटी पार्लर नहीं गई थी सीता जी।
अच्छा।
हाँ, बहुत सादगी से वो, क्योंकि उनकी आंखें हैं श्वेत श्याम रत्नार, तीन प्रकार की हैं, लेकिन सीता जी की आंखों को श्वेत बताया है गोस्वामी जी ने, तो इसका मतलब काजल भी नहीं लगा था, और काजल नहीं लगेगा तो और कौन श्रृंगार करेंगी, कोई सवाल ही नहीं उठता है।
जी। वो गए। अच्छा। वो कौन श्रृंगार करें। जी
लेकिन जो गोस्वामी जी ने कहा, जो और ग्रंथों ने लिखा, वो यही बताता है। और आज की ये ब्यूटी पार्लर की परंपरा तो हमारी रही ही नहीं।
जी
हम अंग अंग रचि सखिन बनाए, सीता जी के अंग अंग को पुष्पों से श्रृंगारित किया था सखियों ने।
जी जी।
ब्यूटी पार्लर कहाँ गई? और यहाँ तो सखी का सजाया मानना ही नहीं है।
हम्म।
और वो भी बीस बीस हजार चालीस चालीस हजार ब्यूटी पार्लर का लगता है।
जी।
ये क्या है फिजूल खर्ची।
तो वो राम और कृष्ण को मानने लगे तो मुझे लगता है कि वो ठीक हो जाएं।
और ये परंपराएं टूटनी चाहिए, ये हमारे संस्कार नहीं है।
जी।
हम ब्यूटी पार्लर जाएं विवाह के पहले चार लोग और देख लें।
तो बहुत सारी लड़कियां, महिलाएं तो आपके विरोधी हो जाएंगी।
हाँ, वो नहीं तो अगर विरोधी होती तो मुझे डर डर नहीं है, क्योंकि गलत परंपराओं को विरोधी तो बहुत लोग थे हमारे यहाँ।
डर नहीं। जी
हम योग सिखाते थे, लोग सांप डाल जाते थे।
जी।
जब से ये मंदिर वाला कांड हुआ था तो विरोधियों कमी नहीं थी, कथा करते थे तो माइक उतर ही गया था, तो फिर माइक लगे ही नहीं।
हम्म। जी
लेकिन क्या हम माने?
जी।
हमने कभी नहीं माना। और आज हम रामलला को साक्षात दर्शन करने के लिए पा गए, ये हमारी हमारा सौभाग्य था।
दर्शन कर रहे हैं।
तो हम गलत परंपराओं का समर्थन नहीं करेंगे।
जी
जो सीता ने डाली है वो क्या गलत था?
जी जी जी
भाई सीता जी की आंख रतनार नहीं थी, श्याम भी नहीं थी, श्वेत थी।
जी जी।
तो श्वेत का अर्थ ये है कि इन्होंने कोई श्रृंगार नहीं किया था, बस पुष्प का श्रृंगार था।
नहीं किया था। जी
और तब लिखा गोस्वामी जी ने कैसी सुंदर छवि गृह दीप शिखा जनु बरई, सुंदरता कहूँ सुंदर करई, और छवि गृह दीप शिखा जनु बरई। हमारी राधा जी का भी अभूतपूर्व ऐसा ही सौंदर्य कहीं नहीं मिलता है कि गई ब्यूटी पार्लर या यहाँ सज करके आई जैसी। और मैं उसी मानती, देखिए आप लोग आए जैसी थी, हमने फिर कंघी नहीं चलाई कि बाल ठीक कर लूं।
जी जी जी
बाल से और मेरे सौंदर्य से कोई कोई हाँ, मतलब नहीं है।
जी जी, मतलब नहीं। जी जी।
मैं जैसी हूँ बस ऐसे हमेशा, जैसे नब्बे के कान में देखिए जिस तरह से रहे हुए भागते हुए वैसे ही पहुंच गए, है ना।
वैसे जी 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 जी
साड़ी कहीं जा रही, ब्लाउज किधर ही जा रहा, साल वाल पता ही नहीं कहाँ छूट गई।
जी जी
तो एक आदमी का होता ना कि हम मिलेंगे तो दस मिनट बाद, ये सब हम नहीं।
जी
तो ये हमारी संस्कृति कहती है कि नहीं, जैसे आप हैं वैसे।
जी वैसे रहिए।
और राम जी भी, राम जी का भी तो है, पीत जग उपवीत सुहाए और नख सिख मंजू महासभी छाए।
जी
पीत जग उपवीत जनेऊ पीले रंग का पहन करके, और ऐसे ही तो विश्वामित्र के साथ चले गए थे।
जी राम जी ने।
हाँ, और जब ताड़का वध हो गया तब जो है चिट्ठी आ चुकी थी, केशव जी की रामचंद्रिका में है, तो तभी तो लिखा गोस्वामी जी ने, समकालीन है सब, कि धनुष यज्ञ सुनी रघुकुल नाथा, पत्रिका विश्वामित्र को आई थी।
जी जी जी।
तो तब तो विश्वामित्र को मालूम था कि कब है, तब इनसे कहा, तो यज्ञ की रक्षार्थ आए थे इसलिए तैयार।
कब है? जी
ये नहीं कहा कि विवाह है या धनुष तोड़ना है, धनुष का यज्ञ है, अब वो तो गुरुजी आगे बताएंगे।
जी हाँ हाँ। जी जी
ये हमारी मर्यादा थी। आप पहले भी देखिए, अभी भी आप लोगों की शादी के समय भी ऐसा नहीं होगा, जो माता पिता शादी तय कर देते हैं तो उसमें बस ए, एक आपका रहता है कि लड़की देख लीजिए, आप ये नहीं कह सकते कि इसको नहीं करना है, है ना।
जी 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 हम्म
आपकी तो अब तो दूसरा युग आ गया, लेकिन आप एक समय हमने ऐसे ही देखा है कि लोग लड़की, जैसे कई लोग तीर्थों में दिखाने लाते थे, तो हम हमारी समझ में नहीं आता था कि ऐसे देखने से माता पिता ने पहले से बाबा जी ने तय कर लिया और पहले समझा दिया कि देखो ना ही ना करे, हम्म हमको रुपया पैसा नहीं, लड़की चाहिए, खानदान चाहिए और जो हमारे घर को चला ले।
जी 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 <chuckles> जी
तो कई बार ऐसा होता है कि लड़का बहुत खूबसूरत है और लड़की नहीं खूबसूरत, लेकिन उसके गुण तो खूबसूरत है ना।
जी जी
अब क्या है, अब यह है कि विवाह हो जाता है और पता लगा कि बारह महीने नहीं बीते और तलाक।
तलाक हो गया। हाँ जी जी इतना क...
तलाक हमारी संस्कृति नहीं है। सीता जी का डाइवोर्स हुआ क्या? नहीं दे सकती थी क्या?
जी
सीता जी का निष्कासन हुआ, ये सब लोग मानते हैं।
जी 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 हम्म,
गर्भिणी सीता जी को लक्ष्मण से कहा कि जाओ छोड़ाओ, तो सीता को एक एफ I R दर्ज कराना था ना, मत गजेंद्र के यहाँ, कोतवाल यही थे।
जी जी
क्यों? वो पति से लड़ सकती थी।
जी
सीता अग्नि परीक्षित थी, वहां उनकी परीक्षा की गई थी।
जी जी
पति से बढ़ करके कौन परीक्षा लेने वाला ले ले चुका था ना, तो लेकर के आए थे।
परीक्षा लेने वाला था। जी जी
लेकिन सीता ने विरोध नहीं किया, क्योंकि वो चाहती थी कि राम राज्य की स्थापना हो, तो एक रोड़ा ये क्यों रहे, है ना।
नहीं किया। स्थापना। जी जी जी
एक कहानी ये क्यों जुड़ी रहे कि रावण हाँ झुक गए और अयोध्या तो ऐसी ही थी।
कि अपनी पत्नी के लिए तो झुक गए, ऐसी थी। जी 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 तो जी।
कुछ बदला नहीं है। आज भी लोग ऐसा कर देते हैं, मोदी जी ऐसे तो योगी जी ऐसे निकाल लाते हैं। अब कई बार मोदी जी के लिए कि उन अरे उन अपनी पत्नी को लेके क्यों आवे यज्ञ में भाई, जब वो संत परंपरा में पूरा जीवन जी गए और वो भी नौकरी, उनको कहा पढ़ लो, पढ़ाई कर लो, वो खुद बयान किया उन्होंने, नौकरी कर ली, कभी उनको कोई तंग किया उन्होंने कि आप हमें इसमें से कुछ दीजिए, मेरा सहयोग कर, वो साधु संत महात्मा के श्रेणी में आ गए।
हम्म। जी जी। जी। हम्म। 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 आ गए हाँ।
तो ये तो हमारा जीवन है ना, हम जैसा चाहे वैसा जिए, कोई जरूरी नहीं कि हम गार्हस्थ ही चलावें।
जी। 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 तो माता जी ने सारी जो बातें बताई उन सब में बस हम सब अपने धर्म, अपनी संस्कृति, अपने सनातन का आवरण अगर अपने शरीर पर डाले रहेंगे तो कभी कुमार्ग पर नहीं जाएंगे। ऐसी साक्षात देवियों का दर्शन बहुत मुश्किल से होता है। हमारा सौभाग्य है कि अवधपुरी में, ayodhya dham में माँ का दर्शन हुआ।
और यही सनातनता का आधार भी है कि हम अपने मा, मातृदेव भव, पितृदेव भव, गुरुदेव भव, तो ये ऐसे मुंह से थोड़ी ना हो जाता।
जी।
सेवा करिए, सबसे सेवक धर्म कठोरा। मैं एक जगह कथा कर रही थी तो अच्छे गणमान्य नेता थे, पहले के विधायक विधायक भी रहे थे कई बार के, तो उन कोई किसी ने कुछ मांगा, हमने देखा वहीं, तो उनके विधायक जी ने कहा कि ऐसा है कि बेटा जल लेते आओ। अब वो अंदर खुद नहीं लाया, उसने अंदर जाके किसी को बताया, फिर उसने अंदर जाके बड़ी बहू को, हाँ अब वो लेकर के जो आया तो बेटा जल लाता है उसमें फर्क होता है ना, नौकर लेकर के आता है उसमें फर्क होता है, खुद नहीं तो ये कौन सा सेवक धर्म है?
इसी को तो जी फर्क होता है। जी। हाँ हाँ। जी। जी।
सेवक धर्म तो वो है कि जैसे समय जानी गुरु आए सुपाई, समय जान, आप खुद से जान जाइए कि मेरे पिताजी कब उठते हैं, क्या उनकी दिनचर्या है, उसके अनुसार साधन।
क्या चाहिए? हम्म हम्म।
हमारे गुरु जी राम जी ने जो मर्यादाएं कायम की और जो पारदर्शितापूर्ण आचरण बताया, तो ऐसे नहीं आज्ञा लेने गए।
हम्म। हम्म।
गोस्वामी जी ने कहा कि पहले शुद्ध होइए, मनसा वाचा कर्मणा, तो शरीर में भी बारह शौच लगते हैं।
हम्म।
तो कहा कि राम जी सबसे पहले उठे और उनसे पहले लक्ष्मण जगे।
जी। जी।
तो जब लक्ष्मण जगे, दोनों भाई जगे, तो नित्य क्रिया सकल शौच करी जाई नहाए और नित्य निभाई गुरु पहियाए। बारह प्रकार के शौच लगते हैं, उससे निवृत्त हो गए और अपनी पूजा पाठ भी संपन्न कर लिया। और भोर होने के पहले ही आ गए गुरु जी के पास, जगने का समय जान करके कि अब हमारे गुरु जी जाग जाएंगे, और तब बोले कि आज्ञा दीजिए तो हम कुछ संचयन के लिए जाएं।
जी।
आज्ञा मांगी है, आज्ञा देने में दे करके कोई पालन करे तो बहुत बड़ी बड़ा भाग्य नहीं है।
जी। जी। जी।
हम कहें आपसे फिर आप मान, पुत्र तो वही कहलाता है ना जो पुत्र नामना नर्क से बचावे, ये शास्त्र कहते हैं।
जी जी जी
जो आपके बिना कहे आपके मन की जान जाए वो पुत्र है।
जी, वो पुत्र है जी,
और नहीं तो आप ऋणिया हो तो आप दस बार कहोगे तो करेगा करेगा ही।
करेगा हम्म हम्म हम्म
समाज के डर के वजह से करते हैं कि भाई समाज के लोग क्या कहेंगे, लेकिन ये पुत्र धर्म नहीं, पुत्र धर्म यही है।
नहीं, जो बिना कहे।
इसीलिए कहा गया कि सबसे सेवक सेवक बने, सबसे सेवक धर्म कठोरा। ये गोस्वामी ने कहा कि सबसे कठिन है अनुपालन, और अनुपालन राम ने करके बताया। उतने भोर में पुष्प संचयन के लिए आज्ञा लेकर के गए, और फिर जब विलंब होने लगा तब लक्ष्मण से कहे भी कि चलिए गुरु जी का के पूजा का, क्योंकि पुष्प वाटिका में देर हो रही थी, समय ना निकल जाए, इसीलिए तुरंत ही कहा चलो अब चलते हैं, नहीं गुरु जी के, के पूजन का समय हो जाएगा।
जी हम्म हम्म जी
तो ये मर्यादाएं कब हम सीखेंगे?
जी
आज आवश्यकता है।
जी
लोग कह देते हैं नहीं, वो तो कुछ लोगों ने कहा कि मोदी जी ने उपवास ही नहीं किया होगा, ऐसे।
<laughs> करके देखो ना।
अरे करके देखो, करके देखना चाहिए ना, किया क्यों नहीं?
हाँ जी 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 जी।
उनके संस्कार वैसे ही पड़े हैं ना।
तो माता जी की वार्ता मुझे लगता है इतनी सारगर्भित रहती है, इतने मन को आनंदित कर देती है कि दो दिन चार दिन बोलते रहे तो समय ही नहीं बीतेगा। एक ये एपिसोड माता जी का चला है, दूसरा एपिसोड कल हम लोग फिर चलाएंगे और इसी तरह से माता जी से आशीर्वाद लेंगे।